omshanti. 28 नवंबर की श्री में आपका स्वागत है। जो भी परिस्थिति हमारे जीवन में आती है, उनको हम साइडसीन देख सकते हैं, नहीं तो फिर उसके अंदर हम बहुत घुस जा सकते हैं। मतलब उसके अंदर बिल्कुल विलीन हो गए, लीन हो गए। दुनिया वाले कहते हैं भक्ति मार्ग में भी कि परमात्मा में लीन हो जाओ तो ऑटोमेटिकली जो हमारी जो भी परिस्थितियाँ हैं, प्रॉब्लम्स हैं, वो सारी ठीक हो जाएंगी। लेकिन आज हम उल्टा करते हैं, हम परिस्थितियों के अंदर लीन हो जाते हैं, परमात्मा के प्रेम में लीन होने की जगह परिस्थितियों के अंदर घुस जाते हैं, क्यों, क्या, कैसे, कहाँ, और फिर हम उनको और बड़ा विकराल बनाना शुरू कर देते हैं। जैसे हनुमान जी का देते हैं ना एग्जाम्पल कि जब उनके सामने कोई राक्षस आता था, कोई परिस्थिति आती तो वो भी अपना विकराल रूप कर देते थे। लेकिन हम क्या करते हैं, हम राक्षस को विकराल कर देते हैं और अपने आप को छोटा समझना शुरू करते हैं, क्या करूँ, कैसे करूँ, क्या होगा, कैसे होगा। तो हनुमान जी जो भक्ति मार्ग में दिखाते हैं वो इस चीज़ का प्रतीक है कि अपने आप को भी विशाल बुद्धि बना लो, अपने आप को भी मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ बना लो, अपने आप को भगवान का बच्चा हूँ, मैंने कुछ गलत नहीं किया, आई डिजर्व द बेस्ट. ये सारी चीज़ें सोचना, ये भी है अपने आप को हनुमान जी जैसा विकराल बनाना। और उनके दिल में कौन थे? रामा, रामचंद्र जी नहीं, रामचंद्र जी तो देवता हो गए। उनके ऊपर रामचंद्र जी ने भी रामेश्वरम मंदिर में पूजा करी है परमपिता परमात्मा शिव की, रामेश्वरम मंदिर में। आप गूगल में चेक कर सकते हैं। इसका मतलब भगत कौन और भगवान कौन। भगत हो गए श्री रामचंद्र जी और भगवान हो गए परमपिता शिव परमात्मा। शिवलिंग की पूजा करी थी उन्होंने, तो इसलिए उनके दिल में रामा, जो कि गुरु ग्रंथ साहिब में भी रामा कहा गया है भगवान को, तो रामचंद्र जी अलग है, वो चंद्रवंशी हैं, और रामा मतलब परमपिता परमात्मा। तो परिस्थितियों को साइडसीन समझ पार करने वाले स्मृति स्वरूप समर्थ आत्मा भवा। स्मृति स्वरूप आत्मा, स्मृति क्या चीज़ की? ज्ञान के पॉइंट्स की स्मृति, परमात्मा ने दी हुई गाइडेंस की स्मृति, परमात्मा ने दी हुई विजडम की स्मृति और परमात्मा की स्मृति। आत्मा समर्थ होने के कारण परिस्थितियों को खेल समझती हैं, वो हाय तौबा नहीं करती, अरे ये क्या हो गया, अरे ये ऐसे नहीं होना चाहिए, अरे वो, वो सोल्यूशन ओरिएंटेड होती है, उनको नुकसान में भी फायदा दिखता है उनको, इतनी ताकत होती है उनके अंदर। जो भी होता है अच्छा होता है, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो भी होने वाला है अच्छा होने वाला है, उसमें वो उस तरीके से सिर्फ सोचती नहीं, उस तरीके से वो जीवन जीते हैं। भल कितनी भी बड़ी परिस्थिति हो, लेकिन समर्थ आत्मा के लिए मंजिल पर पहुंचने के लिए ये सब रास्ते के साइडसीन हैं। उनको मंजिल तक जाना है, लेकिन साइड में सीन आते हैं। आप ट्रेन में बैठे हो, साइड में आपको खेत खलियान दिखते हैं, आपको रोड्स दिखती हैं, आपको चौराहे दिखते हैं, आपको आपको बड़े बड़े मॉल्स भी दिखते हैं। आप जब ट्रेन में जा रहे होते हैं, वो साइडसीन है, आप उसको ले करके पकड़ करके तो नहीं रुक जाते हैं, अरे ये क्यों बना दिया यहाँ पर, अरे ऐसा नहीं करना चाहिए था, ऐसे होना था तो अच्छा रहता। नहीं, आप सिचुएशन से फंसते नहीं, नहीं तो फिर आपको वो जो आपकी डेस्टिनेशन है वहाँ तक पहुँचते हुए बहुत टाइम लग जाएगा। तो साइडसीन में उलझना नहीं है, तो अपनी जो लक्ष्य है लक्ष्य तक पहुँचना ही है। बीच बीच में विघ्न आएंगे, कभी कुछ होगा, कभी धन का प्रॉब्लम, कभी तन का प्रॉब्लम, कभी कुछ होगा, लेकिन हमें लक्ष्य तक पहुंचना है, जो कि हमें संपूर्ण पवित्र बनना है परमात्मा की ताकत से। बल्कि कितनी भी बड़ी परिस्थितियां हों, लेकिन समर्थ आत्मा के लिए मंजिल पर पहुंचने के लिए ये सब रास्ते के साइडसीन हैं। लोग तो खर्चा करके भी साइडसीन देखने जाते हैं।
है ना? साइट सीन देखने जाते हैं आप, जैसे कि आप कोई काम के लिए जा रहे थे इंपॉर्टेंट, लेकिन आपने मूवी थिएटर में टिकट बुक कर लिया, भैया वो काम छोड़ो पहले मूवीज़ देख लेते हैं, साइट सीन देखने चले गए, है ना? खर्चा करके जाते हैं। कुछ लोग बाहर साइट सीइंग भी, एक साइड सीन हो गया और एक है साइट सीइंग, उसके लिए भी लोग जाते हैं। तो स्मृति स्वरूप समर्थ आत्मा के लिए परिस्थिति कहो, पेपर कहो, स्मृति स्वरूप समर्थ आत्मा के लिए परिस्थिति कहो जो कि परमात्मा की याद में है, समर्थ आत्मा है, ताकतवर आत्मा है, उसकी परिस्थिति कहो, पेपर कहो, विघ्न कहो, जो भी आप कहना चाहते हैं इसको, प्रॉब्लम, लोग दुनिया में कहते हैं प्रॉब्लम, है ना, इसको हम परिस्थिति कहो या पेपर कहो या विघ्न कहो, हम इसको पेपर कहें तो और अच्छा लगता है, पेपर कहो, विघ्न कहो, सब साइड सीन है। और स्मृति में है कि यह मंजिल के साइट सीन्स, मंजिल के साइट सीन्स अनगिनत बार पार किए हैं। तो ये जो प्रॉब्लम्स आती हैं, चाहे लौकिक जीवन में आ रही हो, चाहे अलौकिक, है ना, स्पिरिचुअल पाथ में भी अगर प्रॉब्लम्स आ रही हों, कभी योग लगता कभी नहीं लगता, कभी मुरली समझ आती कभी नहीं समझ आती है, है ना, कभी क्रोध के ऊपर कंट्रोल हो जाता है बहुत समय तक, उसके बाद अचानक से क्रोध निकल आता है, अचानक से फिर समझ आता है अरे अभी तक तो मैं शांत था पाँच छः महीने तक, अचानक से ये बाहर क्यों निकल गया, है ना। तो फिर ये ये जो अंतर आता है इसको भी साइड सीन समझ करके आगे बढ़ते रहना, नथिंग न्यू, ये होना था हो गया, अब क्या, पास्ट को बिंदी लगाओ, आगे बढ़ो। तो ये सब कुछ हम सीखते हैं brahmakumaris में, ताकि हमारा मूड ऑफ ना हो, हमारे जो सिचुएशंस हैं वो आती रहेंगी, लेकिन हम एकदम स्थिर हों। निंदा स्तुति, जय पराजय, लाभ हानि में एक समान, जो कि भगवद गीता में लिखा है। omshanti इसके साथ।